अलो फ्रेंज, वेलकम डू आज चानल करनट अफेर अपडेटेड इस दिवशी शवस्ती और जैसे आप लोग डिमांड कर रहे थे तर पदमा वाट्स अभी रिसेंटली मिले हैं और बहुत इंपॉरेंट एग्जाम परस्पेक्टिव से उस टॉपिक को कवर किया जाए तो म लोग कहां से बिलॉंग करते एं मतलब इंडिया से बिलॉंग करते तो के स्तेंट से बिलॉंग करते हैं इस सारी चीज़ आपको एगजाम बहुत इबास्ट लिए पहले से पहले पर घडा यात्रत लीवाट्स पहले मिला है इसको हम कहते हैं भारत तरत ने उसके बारे मैं डिसकस करना चाहूँगा फिर हम पदमा वार्च को डिसकस करेंगे तो भारत तरत ने 2024 अभी एक परसनालिटी को दिया गया है जिसके नाम है करपूरी ठाकुर याद रखेगा यह एक्जामें आप से पूछा कते हैं भारत तरत कम्नुटी के लिए ने बहुत वर्क किया हुआ है तो अभी जीवित नहीं है यह आपको याद अखना है और इंडिया का सबसे बड़ा वार्ड अगर मैं कहा हूँ हाइस सिविलिन अवार्ड कौन सा है तो आपको याद रखना है तो यह सेकेंड जानवरी 1954 से स्टार्ट हु तो यह मैं आपको बेसिक बतारा हूं अब कुर लोग सोचों को सब भारत रत पे एक डेडिकेटेट वीडियो आप बनाइए का बिल्कुल मैं बनाऊंगा भारत रत बाक्से में तो चली बना दूमाब ये बना दूगा तो चलीए स्टार्ट करते में बहारत को रिखना है य हमें discuss करता हूँ Padma Awards सबसे पहले Padma Awards कि अगर बात करें तो इंडिया का ये वन आफ दे हाइस अवार्ड है ये मेंली तीन categories में दिया जाता है आपको categories बतायता हूँ सबसे उपर वाली जो category है वो है पदमे विभूशन सबसे बड़ी category है उसके नीचे जो है वो है पदमे भूशन और जो सबसे नीचे वाली तैस पदमे शिरी तो तीन category है याद एकना आपको रैंकिंग के एक्कॉर्डिंग ही प्रेंशन किया हुआ है यहाँ पर याद रिखिए सबसे बिलोगा रैंकिंग कौन है पदमेशिरी बहुत साय लोग को दिया जाता है अब आप सोचों कि इस एक्जाम में क्या आएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा पर पहले थोड़ा सब बेसिक बता दो फिर मैं 2024 की पद इंजिनरिंग में इंडिस्ट्री में में लिट्रेचर में एड्यूकेशन में स्पोर्ट्स में सिविल सर्वेसेज में एट्सेक्टा बहुत साई फील्स में आप देखेंगे कि पदमा वाट्स दिये जाते हैं ठीक है तो आपको आपको यह वार्ड गवर्मेंट आपको याद अखना है जबकि पदमे भूशन जो सेकेंड वाली केडिगरी है वो डिस्तिन्विश्ट सर्वेस ओफ आइओर के लिए दिया जाता है देखेंगे तो में चीस तो आप देखेंगे आपको बेसिकों में इस पूछेंगे तो इस तरह करेंगे एक्षक्या distinguished service किसके लिए यूज किया गया है तो आपको आंसे लगाना है पद्म के लिए इसलिए मैंने आपको यह words जो है यहां पर mention कर दिये हैं वना बाकी जब मैं fields बताऊंगा तो ऐसे ही बताऊंगा आपको sports में मिला है ठीक है यह other category में मिला हुआ है योगा वगरा में दिया गया है आपको पता है 26 January अभी recently निकली है तो उस time पर Padma Awards declare हुए और आप देखेंगे declare तो यह Republic Day में कर देते हैं बट यह देते कब हैं यह देते मार्च अप्रेल में मतलब यह award अभी declare कर दिये गए तो एक्जाम कल इंपॉर्टेंट है बट यह award मिलेंगे याद कि मार्च अप्रे यह वापस topic news में आ जाएगा अभी तो आपको बता रहा हूँ क्योंकि अभी दिये गए हैं बट मार्च अप्रेल में फिर से important हो जब भी यह government announce करेंगे राश्पति भवन में award दिये जाए इस बार जो award दिये गा है अभी exam के लिए current affairs के लिए important तो आप देखेंगे 2024 में President न decide किया है कि award जो है approve किया है कितने लोग को पद्मा वाच मिलेंगे 132 एक time के लिए number बहुत important है कितने लोगों को इस बार पद्मा वाच मिल रहा है total that is 132 कि आपको यादा कि और 132 को अगर मैं divide करूं इन तिनों वाच में तो पद्मे विभूशन सबसे बड़ा वाला था मैं 132 हो जाता है और पद्मे श्री जो है वह 110 लोगों को मिल रहा है मतलब 132 टोटल अगर आप करोगे तो ठीक है तो आपको कि सर एक्जाम में क्या पूछा सकता है देखो पद्मे भूशन पांच लोगों मिल रहा है तो एक्जाम के लिए 500 परसनालिटी इंपोरेंट होंगी क पूछ सकते हैं पाची लोगों को क्यों कर रहा है पद्मे भूशन की बाता हूं तो 17 लोगों को मिल रहा है तो क्या 110 लोगों के नाम याद करने पड़ेंगे मैं आपको बताऊंगा किस को आपको याद रखना है एक्जाम पर्स्पेक्क्टिव से टीक है वो मैं आपको जो है वो याद रखिये का वोमेंस है तब देख सकते हैं मैंने इंपार्मेंट की बात करते हैं तो 30 क्या है इस बार की वोमेंस हैं आस पॉइंट इस बार के एक्जाम में ये होने वाला है एट पीपल ऐसे हैं जिनको यह वाड मिल रहा है वह foreigners है या तो वह NRI है या तो वह people of पब्लिक औफ इंडियन पीपल औफ इंडियन औरिजिन या ओवसी सेटिजन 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 सफ इंडिया आप कैसा क्या एक तरीके तरह फॉर्नर साप मोटे मोटे देखा जाए तो वह है तो आट लोग को मिल रहा है ठीक है और नाइन लोग ऐसे जिनको पॉस्तो मसली मि आठ आप से पूछे जा सकते हैं बतलब एक तरीके तरह फॉर्नर जिनको मिल रहा है उनके अवाट्स जो मिल रहे हैं वह इंपॉर्नेंट हो जाते हैं पद में विभूशन इंपॉर्नेंट है पद में शिरिव को आप लाइट नोट पर गोथू कर सकते हो ठीक है छलिए हैं जो फॉर्णर्स है या एनराई है पी आई हो है ओसी आई है जो भी उनको मैं डिसकस करेता हूं पहले हैं यॉंग लियू अब देख सकते हैं प्राइमरिस सा मोधी के साथ इनकी इमेज दिखी होगी यॉंग लियू की इनको पद में भूशन मिल रहा है तो पहले बता दू इनको मिल रहा है और एक लोते हैं जो पद में भूशन की केडिगरी में बाकी जो मैं सेवन बताऊंगा ना एट है टो एक तो यह हो गया है तो मतलब इसका मतलब यह बहुत जादा इंपॉर्टेंट है यह इनको किस फील्ड में मिल रहा है ट्रेड और इंडस्ट्री की फी यह चेर्मेन है याद कि यह ताइवान बेस्ट हॉन हाई टेक्लोलजी ग्रूप जिसको आप वक्स कॉन भी कहते हैं तो यह आपको याद रखना है और यह इंडिया में इस तरह बढ़ा रहे हैं तो इनको अवार्ड भी दिया गया यह बहुत पर इंट्रसिंग इनको यह व पदमिश्री वाले हैं सारे जैसे कि पहला है रेजवाना चौधरी आप उनकी जहां पा देख सकते हैं चीज़ बांगलादेश सिंगर तो बांगलादेश पर बताने वाला हैं चारो फ्रांस हैं आपको पताओ कि इस पर रेपबिक डे में हमारे जो चीफ गेस्त हैं वो फ् पदमिश्री दे रहे हैं एक करके मैं नाम बताता हूं पहला है चालोड चॉपिन यहाँ देखेगा आप उनकी इमेज देख सकते हैं इनको पदमिश्री दिया गया है एज इनकी 100 इनको पदमिश्री दिया गया है कहां पर फ्रांस में इंडिया के कल्चर को प्रमोट कर रहे हैं इनको दिया गया है का दिभादमिश्री ठीख है अगरबात करों तो किरिंडव्यास यह भी आप देख सकते हैं टो करते हैं टो चार लोक हैं इनको फ्रांस मिला चौथे यह हैं फ्रांस से पदमिश्री से थे यह मेक्सिको के है ज़िए रवी प्रकाष तिंग बिल्कुल इंडियन नाम लग रहा है बिल्कुल सही है रवी प्रकाष सिंग मेक्सिको से बिलॉग करते हैं science or engineering की field में इनको यह वॉड दिया गया है सिर्फ 66 years में है और beat scientist है कौन से scientist है जियादगे आपको और जो evidence है वो है Sai Sindran, ओके याद दखेगा ससिंदरन नाम है उनका ससिंदरन नाम है यादगे यह political leader है और Papu New Guinea के political leader है जिनको यह वॉड दिया गया है सिर्फ 49 years के हैं और उनको public affairs के लिए यह award दिया गया है पपु न्यूगिनी ओके तो यह 8 जो है फॉर्णत पदमिश्री इनको ही मिला है याद रखेगा तो 8 में से 7 जो है वो पदमिश्री है और एक पदमिभूचन है याद के ताइवान वाला chances इनके 8 के ज्यादा है एक्जा से जादा है पूछे जाएगा 24 में पदमिभूचन किते लोगों मिला है पांच लोग हमें पांचों के नाम उनकी category वो किस state से बिलॉंग करते हैं उनकी images आपको दिखा देता हूँ इसमें आप याद रखें बड़े interesting नाम है आपको याद भी हो जाएगा सलो मैं कैसे याद दिया गया है विजिनती मालाई थिंग आपने इनको सुना देखा होगा इनका dance अगरा भी देखा होगा artist है बहुत famous है ठीक है नेक्स आप देखें चिरन जीवी यार यह तो actor है बिलकुल कुछ लोग देखते हुए कहना चिरन जीवी चेल्गू के film star है Megastar है बिलकुल चेल सब लोग जानते होंगे सर हमाई देश के former vice president रह चुके हैं बेंकाईयन आइडू मैं बता दूं आंधर प्रदेश ते बिलॉंग करते हैं public affairs की fieldman को दिया गया है इनकी age हो गई है 74 years वो पद में विभूशन इनको दिया गया बड़े teen बड़े interesting है कि नहीं चिरन जीवी वी अगला है बिंदेश्वर पाठक बेरी फेमस अनो प्रांत इनको दिया गया मतलब पॉस्ट मसली मनने के बाद इनको मिला है ये age 80 years थी इनकी जाद है कि पद में विभूशन मिला है 24 में social work के लिए ये बिहार से बिलॉंग करते हैं बिहार है politics भी बड़ी high चल रही है तो ये बिहार से बिलॉंग करते हैं इनको toilet man of India कहते हैं क्या कहते है toilet man of India क्योंकि इनोंने जा देखेगा बहुदा important काम किया है toilet को ल मिला है नाम है पदमा पदमा के नाम से यादगा पदमा watch में इनको पदमी भूशन मिला है पदमा सुब्रमनियम नाम है भरत नाट्यम डांसर आपको यहां पर दिख रही हों एज इनकी 80 years हो चुकी है यादगे पदमी भूशन दिया गया है तमिल नैडू से बिलॉंग करत ही जाएगे अब आप कंगे हमने याद कर लिए लिए पदमें विभूशन कितने उनको है वह 17 लोगों को से ब प्रकिया नाम याद करें क्या अरहा अरे मत याद करो एक तो याद-जाद याद याद हो गया हो ताइवां को मैंने वह आपको नाब्य वह विव traff应 बताता हो जो गबिया में आपको पतायान के यह भी टाइवानकी के ट्रेडरी दिए गया के इंडीया की पहली सुप्रिम कोट की जज अभी इनकी डफ हुई है इसलिए न्यूस में थी फातिम्हरी способ में आपको भी पद्मभूशन दिया गया है तो ऐसे इंटरस्टिंग जो होते हैं ना सीतराम जिंदल इंडें से बिलॉंग करते हैं तो यह सारे नाम जो हैं इनको याद कहीं जरूत नहीं है बटेक्श आप गोथुरू कर लेना पीडिएफ आपको प्रोवाइड करूंगा गोथुरू कर लेना बट जो बहुत इ महराश से बिलॉंग करते हैं आठ की फील्ट में प्यारे राम शर्मा जी को दिया गया है राम नायक या पब्लिक अफेर्स में दिया गया है महराश से बिलॉंग करते हैं ठीक है जो आपके स्टेट के नाम लिखे हुए सारे ठीक है आपके जो भी स्टेट से बिलॉंग करते ह बिला है तो आपके स्टेट के अगर मिला है तो एक बार आप गोत्रू कर लेना तो कि आप देख सकते हैं उशा वेस्पेंगॉल से बिलॉंग कर रहे हैं तो अगर आपकी फिल्ड से कुंदन व्यास आप देखें लिट्रेचर एजुकिशन में मिला है मतलब जनलिजम में मिला है महराश से बिलॉंग कर रहे हैं तो आपके अगर फिल्ड के स्टेट के हों तो आप एक बार गोत्रू करना वरना आप सिर्फ एक बार आते हैं सेवेंटीन लोगों को पद में क्या मिला है फूशन मिला है मिथुन चकवरती जो मैंने भी आपको बताया आपको यॉंग लि को कि आपको करना क्या है आपके अगर स्टेट से बिलॉंग करते हैं तो आप उनको याद करें आपके स्टेट से बिलॉंग करते हैं तो आपके एक्जाम में पूछ सकते हैं क्योंकि ऐसा कोई लगा कि जो एक्जाम में पूछ सकते हैं बट अहां देखो सेवन लोग थे जो धाइम रहते हैं तो आप गोतव कर लेना देख सकते हैं पूरी पीछे लिस्ट दी वह जैसे खलिल एहमद आर्ट से बिलॉंग करते हैं यूपी से हैं ठीक है उत्तरपदेश से हैं तो आपके अगर स्टेट से हो मैने सारे स्टेट से आम मेंशन किया है असम से आप हो आप वे मेरे state के जो है वो मैं end में बताईता हूँ इसमें आपको याद हो जाए कि किस तरह अपने state के go through करना है ठीक है आप देख सकते हैं आपर सब के state के नाम मैंने mention कर दिये हैं इसमें अगर आपके state के हो आप एक बाग गो करना अपने state के लिए important है ठीक है वैसे कोई ऐसी फेमस परस्टाइटी जो अफको दूसी कंट्री की है वो तो मैंने आपको बता ही दी अब यहाँ आप आप जमून कश्मी का देख सकते हैं इंपोरेंट है जमून कश्मीर के यादखेगा आठ फील्ड में गुलाम नभी दर क मिला है ठीक है अब यूपी से बिलॉंग करते तो आप देखे राधा क्रिश्टन को मिला है मेडिसिन की फिल्ड में ठीक है गुजरात से हैं यूपी से राइसान से जहां से भी है और आप देख सकते किसको किस फिल्ड में अवाट दिया गया है अब आप लोग सोच अब आप देख सकते हैं यनुग जमो लेको जो है एकरी कल्चर की फिल्ड में उनको दिया गया है पूर्णिमा महातो जो है इनको मिला है यह जार्खन से बिलॉंग करते हैं यहां पर बीनका नाम लिखा हुआ है तो आप और आपके स्टेट्स यहां पर देख सकते हैं आप पर मेंशन हैं आपको जो भी स्टेट से आप हो आप देख सकते हैं पापो नियुगुणिया का मैंने बताया था आपको कुछ देर पहले तो आप गोत्रू कर सकते हैं ठीक है नेक्स फ्रांस में अभी आपको बता है फ्रांस औरीशा से एक और आगे देखिए भगाबत सब्सक्राइब करा में लिए रहा आप जिस स्टेट से बिलॉग करते हैं आप गोत्रू कर सकते हो कोई समें कोई नई चीज नहीं है ठीक है संजेज जी देखिए एगरी कल्चर फील्ट से कोवा में इनको मिला हुआ है आप यहां पर जमून कश्मीर में देख सकते हैं रोम मैं आपको बता दी है आप गोत्रू कर लेना इसके लिए स्ट आपको मैं पीडिफ प्रोवाइड कर दूँगा ऐसा कोई पद्मेश्री में इतना इंपॉटन नहीं पूछा आएगा आपसे ठीक है बढ़ देकि मैं मद्यपरदेश ते बिलॉंग करता हूं ठीक है तो मैं आ हमारे मिला है पदमेश्री चाल लोग को मिला है उनको ओने हैनिकि आप अपने स्टेट का भी लिस्कुट drops कर सकते हैं ठीक है पहले हैं ऒंपरकाश शर्मा हमारे cm साब खुद उजयन से आते हैं तो देख सकते हैं उन प्रकाश शर्मा भी उजयन से हैं मार्च फोग ठीटर में मिला है आठ की फिल्ट में को मिला है पदमिश्री 85 years के हैं उजयन से बिलॉंग करते हैं नेक्स देखेंगे भगवत लाल राजपुरोहित ये भी उजयन स स्विमर हैं भिंड से बिलॉंग करते हैं मद्द परदेश में पहले एशन पहले एटलीट है जिनने इस चैनल को क्रॉस किया तो भी पदमिश्री दिया गया है स्पोर्ट की फील्ड में मद्द परदेश्री तो एज सिर्फ है 36 years देख सकते हैं इसने यंग परसन को मिला है लार्ट जो हैं हमारे मद्द परदेश्री को मिला है कालू राम बमन्या ओके वी से बमन्या भी से भजन सिंगर हैं देवास से बिलॉंग करते हैं आर्ट के फील्ड में मिला है पदमिश्री 53 years के हैं और उनको पदमिश्री तो देखे मैंने अपने स्टेट के चार लोग को म पूर्ट करने वाला है 24 तो इसलिए पदमा वॉट्स एक्जाम के लिए पॉरे पाच को पदमिश्री के मैंने देख सकते हैं पूरे जितने भी इंपॉरे इंपॉरे टॉट्ट टॉपिक्स थे पदमा वॉट्स के मैंने डिसकस किये इसलिए इस लेक्शर को लाइट में मत लेना गोतरू पूरा किया हुगा कुछ नाम तो आपको मेरी आवास से ही याद हो जाते हैं तो आपको कुछ याद हो गयोंगे इस चक्कर में अब यह लेक्शर यहां पर कंप्रीट होता है इसकी पीट-एफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी आप अपने लेस्ट जो ह यहां पर मेंशन है फोन पे पे टीम गूगल पे नंबर भी क्या हुआ है ओके तो इफ यू वांट टू कॉंट्रिबूट तो आप कॉंट्रिबूट कर सकते हैं क्या देखिएगा यह एक वॉलेंटली डोनेशन है आप नहीं भी डोनेट करते हैं आप वीडियो को लाइक कर सक जोगरफी हिस्ट्री एकनॉमिक से इन सब के लिए कोई सलूशन है आपके पास बिल्कुल है आपको अपने हैंड इंटन नोट्स प्रवाइड करता हूं क्या देखिएगा वह नोट्स स्पेशली आपके लिए मैंने मैं बनाया है जनरल स्टरीज के 14 बुकलेट्स हैं जो है आप यहां पर देख सकते मैंने कुछ फाइल्स की फ्रेंट पेज लगा रखें आप चाहें तो मुझे वाट्चैप करिए नमबर नीचे बेंचे बेंचे आप उस पर वाट्चैप कर सकते मैं आपको बताऊंगा कैसे आप नोट्स को भाई कर सकते हैं कि नोट्स मिलने के ब आप1 आप या गया वाट्चैप नहीं करना चाहते हैं अंब डारेकट्टी एप्लीकेशन से ब्या कर सकतो आप देख सकतो हमारे अप्लीकेशन हमें देवशीश classes आप आपको यहां से बाई कर सकतो सारी classes एवलेबल हैं यहां दखिएगा आपको यहां पर प्री में सब कुछ यहां पर एवलेबल मिल जाएगा तो आप application को डाउलोड करो वहां से भी आप notes को भी भी बाई कर सकतो अब UPSC के अगर आप preparation कर रहे तो मैं आपको बता दो अभी मैंने एक निया course launch किया UPSC lifetime access lifetime access मतलब आपको one year two year की जरुरती नहीं है lifetime आपकी validity रहेगी इसमें pre भी रहेगा mains भी रहेगा और even optional subject भी मैं include कर रहा हूं that is public administration एक cost में याद देखेगा आपको पूरा UPSC का NCID test series सब कुछ available हो जाएगा उसको आप buy कर सकतो buy करने के लिए याद देखेगा आपके लिए हमारा application का link जो है वो description box में है आप अगर contact करना चाते हैं कैसे तयारी करें सर guidance कैसे मिलेगा क्या proper guidance भी देंगे बिलकुल याद देखे हैं मैं आपको word to word आपको guide करूँगा कैसे preparation करना है first step में कैसे clear करना है उसके लिए आपको क्या करना है आप इस lectures को खई सकते हैं याद दखेगा याद मुझे call or whatsapp कर सकते हैं मैं आपकी help कर दूँगा उसके बाद भी आप इनको buy कर सकते हैं तो यहाँ पर lecture हमाया complete होता है padma watch आपने दिखा होगा किस तरह मेरे lectures रहत सब्सक्राइब है कम टाइम पर तैयारी करने हो तो इस चैनल से जरूर जुड़े जा देखेगा अब हमाएं प्लेलिस को चेक कर सकते हैं आप lectures को चेक कर सकते हैं किस तरह सम टाइम पर चीज़ों को प्रोवाइड करते हैं पीडिएफ का मिलेगा टेलीग्राम में मिलेगा link प्रजेट है economic survey है बहुत कुछ आने वाला है तो इसलिए आपको इस चैनल के साथ जुड़े रहना है सब्सक्राइब करके रखना है वीडियो को लाइक करके रखना है इस वीडियो को शेयर कर देना है इसे मैं ऐसे लेक्षेस आपके सामने लाता रहूं कोई डाउट क्यों लिए वो भी आप मुझे comment box में comment करके बता सकते हैं तो thank you everyone जय हिन जय भारत